गुद मॉर्निंग क्लास, क्लास टू ना इस टाइम टू इंग्लिश स्टडी से अपने इंग्लिश आइकनिक बुक और कम टू दा चैप्टर नमबर थार्टीन, दा नेम आप दिस चैप्टर इस दा स्लीपी कैट, है यह बुक पेज नमबर 97, ना रिट दिस चैप्टर, तु चाहता है कि मैं हर समय खेलता रहूं, वो बेड़ पर नहीं जाना चाहता है, नहीं वो सोना चाहता है, इस फादर सैड उसके पापा ने कहा, इस इंपोर्टन टू स्लीप और रेस्ट, यह बहुत जरूरी है, क्या की सोना और आराम करना, इस मदर सैड उसकी मम्मी ने कहा, और रुप जाओ, वन विकेंड, एक बार जब वो विकेंड पर तुशार और इस पारेंट वेंट विजट तुशार ग्रेंट पारेंट्स, तुशार और तुशार के मम्मी पापा, तुशार के दादी दादा से मिलने गए, तुशार's parents told everything to them, तुशार के पापा ने अपने मम्मी पापा को उस बारे में सब कुछ बताया, grandparents heard all about it said, उन्होंने इस बारे में सुना और कहा, I think I have an idea, मुझे लगता है मेरे पास एक idea है, Sammy, my fat cat, Sammy, मेरी बिल्ली का नाम है, can help, वो इसमें हमारी मदद करेगी, वो हमारी मदद कर सकती है, तुशार parents took Sammy home with him, तुशार के parents, Sammy was a slow, Sammy बहुत slow है, fat cat, वो एक मोटी यानि के fat cat है, most of the time she just slept, slept, वहे सारे हिसा में सोती रहती है, that night उस रात at bedtime, जब उनका सोने का time हुआ, तुशार again did not want to go to bed, तुशार फिर से bed पर जाकर नहीं सोना चाहता था time से, dad said Sammy would help, Sammy इसमें help करेगी, said तुशार's father, तुशार के father ने कहा, some hours later, कुछ खंटो बाद, तुशार final decided to go bed, कुछ खंटो बाद खेलने के बाद, तुशार ने अब सोना के लिए सोचा, but what a surprise, लेकिन अब क्या surprise है, when he entered his bedroom, जैसे ही उसने अपने bedroom में enter किया, परवेश किया, Sammy was sleeping on his bed, Sammy उसके bed पर सो रही थी, she was snoring like a train, snoring खरां टेले रही थी, जैसे बहुत तेज एक train चलती है न, बिल्कुल ऐसे तेज तेज खरां टेले रही थी, तुशार tried to shift Sammy, तुशार ने कोशिश करी, Sammy को shift करने की, but, लेकिन he could not move her, not even an inch, लेकिन वो उसे एक इंच भी नहीं हिला सका, that night, उस रात, तुशार hardly slept, तुशार बहुत मुश्किल से सूप आया, Sammy pushed him into one corner of the bed, Sammy ने उसको push कर करके एकी corner पर बैट के पहुचा दिया था, the next day, अगले दिन, the same things happened, फिर से यहीं हुआ, तुशार was tired and sleepy, but, Sammy was on his bed when he went up, फिर से क्या हुआ, तुशार बहुत ठका हुआ था, तुशार सोना चाहता था, but, Sammy उसके bed पर फिर से पहुच गई थी, बैट when he went up, जब वो जगा on the third day, third day, तीसरे दिन क्या हुआ, तुशार decided to get into bed before Sammy did, तुशार ने decide कर लिया कि Sammy से पहले वो बैट पर जाएगा और सोएगा that night, उस रात as soon as his parents said, जैसे उसके parents ने का now it's bedtime, चलो अब सोने कर समय हो गया है, तुशार runs upstairs, तुशार सेड़ी पर किया, उसने, his parents could not believe it, उसके parents को बिलकुल भी यकीन ही नहीं हुआ, इस बात पर they knew nothing about Sammy sleeping on तुशार's bed, so they did not understand why तुशार went to bed on time, उन्हें नहीं पता था Sammy और तुशार के बीच, जब तुशार सोने के लिए जाता है, तो Sammy उसको पहले से ही बैट पर सोई हुई मिलती है, और त उसके parents को नहीं पता था, तो वो बहुत जादा surprised थे, they were just happy that he did, लेकिन वो बहुत खुश थे, तुशार के time से सोने से उसके parents बहुत खुश थे, now you will read this chapter again, now read it, thank you.